तो आज मैं कुछ एक्सक्लूसिव चीज़ें लेके आया हूँ एक्सक्लूसिव वीडियो एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन आज हम जानेंगे Bellatrix के आयन thruster के बारे में और प्लस Bellatrix Pushpak के बारे में। ये दो चीज़ें इस वीडियो में तो चलिए जानते हैं। तो Bellatrix के आयन प्रोपल्शन के पास बढ़ने के बाद एकदम बहुत तेज ब्रीफ ले लगते हैं आयन प्रोपल्शन है क्या। देखो, एक कन्वेंशनल केमिकल रॉकेट कुछ मिनटों में बर्न करके खत्म हो जाता है। इस केस में वो एक इंपल्स प्रोवाइड करते हैं, मतलब बहुत सारा थ्रस्ट बहुत कम टाइम में प्रोवाइड करते हैं। तो ये आइडियल है हमारे धरती के सरफेस से स्पेस में जाने के लिए, पर स्पेस में ये उतने आइडियल नहीं है, स्पेशली अगर हम इंटरप्लानिटरी ट्रैवल वगैरह की बात करें, बहुत इनएफिशिएंट है। तो इस केस में आयन प्रोपल्शन काम आता है। आयन प्रोपल्शन का थोड़ा उल्टा है, वो एक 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 सेकेंड या एक इंपल्स में बहुत सारा थ्रस्ट नहीं देता है, पर वो बहुत टाइम तक चलते जा सकता है। तो अगर आप बहुत मिनटों या घंटों में आप ऐड करोगे तो वो एक किसी भी रॉकेट से भी ज़्यादा हो जाता है थ्रस्ट टोटल इम्पार्टेड। तो वही डेल्टा we इसे कहते हैं, डेल्टा we बहुत ज़्यादा होता है इसका। तो एक आयन प्रोपल्शन वाला काम कैसे करता है, हमने आयन प्रोपल्शन बहुत सारे रॉकेट्स और सैटेलाइट्स के ऊपर देखा है, एकदम बेसिक में जान लेते हैं ये काम कैसे करता है। तो आपके पास एक बेसिकली एक चेम्बर होता है जिसके अंदर आपका फ्यूल, इस केस में जेनॉन गैस पकड़ लो, आप जेनॉन गैस को बॉम्बार्ड करते हो इलेक्ट्रॉन्स के साथ। अब जेनॉन आपको पता ही होगा वो एक नोबल गैस है, मतलब उसके सब फील्ड है ऑर्बिट्स। तो जैसे ही वो पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है एक इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद, सिंस वो एक पूरे चीज मैग्नेटिक फील्ड में है और एक ग्रिड को भी चार्ज है, वो एक्सेलरेट करता है ग्रिड की तरफ और बाहर चला जाता है। तो ये फिर थ्रस्ट इंपार्ट करता है उस thruster के ऊपर, इफेक्टिवली उस सैटेलाइट के ऊपर। अब बाहर जाने के बाद उसे वापस एक इलेक्ट्रॉन फीड करके न्यूट्रलाइज किया जाता है ताकि वो वापस आके थ्रस्ट कैंसिल ना करे। ये एकदम बेसिक बेसिक है। मुझे पता है काफी लोग एक डिटेल वीडियो मांग रहे हैं, मुझे खुद को और जानना है इस चीज के बारे में और स्टडी करनी है, तो हम डेफिनेटली बनाएंगे। मैं डेट्स दे नहीं सकता क्योंकि आपको पता है मेरे डेट्स isro के शेड्यूल की तरह है, अनप्रिडिक्टेबल है, बोल नहीं सकते। तो प्रॉमिस एक डिटेल वीडियो आएगा फ्यूचर में। अभी आते हैं Bellatrix के अचीवमेंट के ऊपर। तो जो Bellatrix ने बनाया वो एक hall effect thruster है। आपको वीडियो दिख रहा ही होगा, ये exclusive video I guess, I don't think उन्होंने अपलोड किया, वो शायद नेक्स्ट वाले thrusters के अपलोड करेंगे, ये नहीं किया है। ये माइक्रो सैटेलाइट्स के लिए मेंट है जो करीब 50 से 500 किलोग्राम के आसपास वाले रेंज में होंगे। ये जेनॉन यूज करता है प्रोपेलेंट के लिए, जो मैंने अभी एक्सप्लेन किया। पर पर ये खुद का प्रोप्राइटरी प्रोपेलेंट डेवलप कर रहे हैं जो फ्यूचर में इसे रिप्लेस करेगा। वो प्रोपेलेंट जो होगा वो ज्यादा डेंस होगा ताकि एफिशिएंसी बढ़े और आप ज्यादा कैरी कर सके। इस केस में प्रोपेलेंट ऐसा होना चाहिए जो हैवी हो, ताकि जब वो निकल के जाए ELECTRIC thruster से, ताकि थ्रस्ट इंपार्ट करे। तो मतलब जितने जेनॉन गैस या जेनॉन मॉलिक्यूल्स निकल रहे हैं उतना आपको उतने वेट का आपको थ्रस्ट मिल रहा है बेसिकली। तो वही है ये सब। पर जेनॉन बहुत बहुत ज़्यादा महंगा है, बहुत ज़्यादा महंगा है। अगर आपने मेरा SpaceX's of India वाला वीडियो देखा है तो उसमें मैंने भी Bellatrix की बात की थी स्पेसिफिकली उनके thruster के बारे में, बट वो जो था वो एक वाटर thruster था, मतलब उसमें फ्यूल जो था वो पानी था। अब वो thruster अलग है, वो ज़्यादा हाई पावर्ड है, इससे कम एफिशिएंट है, पर उतना भी कम एफिशिएंट नहीं, पर हाई पावर्ड है। और वही वो thruster है जो isro अपने सैटेलाइट के ऊपर इस्तेमाल करने वाले है Bellatrix का। तो वो अलग बात है, कंफ्यूज मत करो इन दोनों को। मुझे पता है काफी लोग सोचेंगे कि क्या isro के पास ELECTRIC THRUSTER वो डेवलप कर रहे थे। G sat four, G sat nine, G sat four तो फेल हुआ उसका लॉन्च, जी सेट नाइन के ऊपर जो साउथ एशिया सैटेलाइट है उसके ऊपर किसी और का था, और जी सेट ट्वेंटी में शायद फ्यूचर में हमें दिखेगा। तो देखते हैं कैसे जाता है। अभी इसका साइज देख लेते हैं। आपको इस वीडियो देख के इसका साइज नहीं पता चल रहा होगा। ये जो thruster का साइज है इस ELECTRIC THRUSTER का, वो करीब आपके हाथ के इतने, एडल्ट हाइट साइज, साइज के इतना, तो काफी छोटा है वो। और आपको पता ही होगा, आप जितना छोटा करने जाते हो किसी भी चीज़ को उतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होते जाता है वो चीज़। तो Rohan जो CEO है, जिनसे मैंने बात भी की, तो वो कह रहे थे कि ये उनको एक स्पेशल कैथोड डेवलप करना पड़ा जो हीटरलेस है, और सिंस वो हीटरलेस है उसकी काफ़ी ज़्यादा लाइफ है। बट उन्होंने एक चीज़ क्लियर की कि ये सब पॉसिबल हुआ उनके ELECTRIC प्रोपल्शन टीम और उनके एडवाइस के एडवाइजर्स की वजह से वगैरह। तो ये सब टीम एफर्ट था। अब ये जो है ये पूरा टेस्टिंग का उनका जो आप देख रहे हो वैक्यूम चेम्बर वगैरह, ये सब मैंने पर्सनली देखा है। अगर आप Twitter पे फॉलो करते हो तो आपको पता है। यहाँ पे इस चेम्बर से ना एक्चुअली पिक्चर निकालना बहुत डिफिकल्ट है, इसलिए इसका अच्छा कोई ऐसा डायरेक्ट पिक नहीं है, इसलिए मुझे किसी और का पिक थंबनेल में यूज करना पड़ा। अभी माफी माँगता हूँ मैं आपकी, बट जो भी है काफी कूल अचीवमेंट है और ये भी एक प्राइवेट अचीवमेंट है, याद रखो। अब इसका फायदा क्या, मुझे पता है काफी लोग पूछेंगे इसका फायदा क्या है। पहले तो ये सैटेलाइट का लाइफ बहुत बहुत बढ़ा सकता है। हाँ, एक प्रॉब्लम होगा कि कुछ महीने लगेंगे सैटेलाइट को फाइनल ऑर्बिट में जाने, पर आप इमेजिन करो कुछ महीने वेस्ट करते हो और काफी सारे साल सैटेलाइट के इसमें ऐड कर देते हो, तो वो काफी बड़ी बात है, राइट। आपको अगर चॉइस दे कि हर पाँच साल एक सैटेलाइट लॉन्च करो या थोड़ा एक्स्ट्रा खर्चा करके एक सैटेलाइट लॉन्च करो जो ऑर्बिट में दस पंद्रह साल रहे, तो ऑब्वियसली दूसरा चुनोगे, राइट। तो यही ऑब्वियसली केस डिपेंडेंट, पर यही एडवांटेज मिलता है ELECTRIC प्रोपल्शन का। नासा, जापान, उन्होंने अपने इंटरप्लानिटरी एस्टेरॉयड मिशंस पे वगैरह ELECTRIC प्रोपल्शन का यूज किया है। अभी आते हैं Pushpak के ऊपर। मैंने एक्सप्लेन भी नहीं किया स्टार्टिंग में Pushpak क्या है। अभी Pushpak ये Bellatrix का ओटीवी है, यानी Orbital transfer vehicle. अभी ये सब क्या है, देखो अगर हम किसी भी रॉकेट को ले तो वो लिमिटेड ऑर्बिट को, राइट, सर्टन, मतलब अभी स्काईरूट के विक्रम को ले लो। स्काईरूट का विक्रम जो है वो करीब 235 केजीस डाल सकता है सोलर सिंक्रोनस पोलर ऑर्बिट में 500 किलोमीटर के। पर अगर उसी रॉकेट पे किसी को लॉन्च करना है और सपोज जियो स्टेशनरी ऑर्बिट जाना है, वो करीब 36,000 किलोमीटर दूर है, तो फिर कैसे करेगा? उस केस में वो कस्टमर एक ओटीवी का हेल्प ले सकता है Bellatrix के। 235 केजी टोटल वेट हो सकता है, तो स्काईरूट का विक्रम लो ऑर्बिट में उसे लॉन्च करेगा, लो ऑर्बिट में रखेगा। फिर उसके बाद ये जो ओटीवी होगा, जो Pushpak होगा, Pushpak अपने thrusters यूज करेगा। इस केस में वो प्लान कर रहे कि फोर thrusters होंगे 200 वॉट के ऐसे सिमिलर। फ्यूचर में जाके वो अपग्रेड करेंगे उनके पावरफुल thrusters के साथ, पर फिलहाल के लिए 200 वॉट के चार thrusters ऐसे, और फिर Pushpak उसे अपने डेस्टिनेशन तक लेके जाएगा। थोड़ा टाइम लगेगा बट टोटली वर्थ it होगा, क्योंकि आपको रॉकेट में भी कॉस्ट सेव करने मिल रहा है और फिर आपकी जो लाइफ है सैटेलाइट की वो भी बढ़ रही है। अब इस प्लेटफॉर्म की फ्लेक्सिबिलिटी आप देख ही सकते हो, काफी कुछ चीजें कर सकते हैं इसके साथ। मल्टीपल सैटेलाइट्स डिप्लॉय कर सकते हैं अलग ऑर्बिट्स के ऊपर, छोटे सैटेलाइट्स या मीडियम सैटेलाइट्स को जियो स्टेशनरी ऑर्बिट लेके जा सकते हैं ऐसे रॉकेट के साथ जो केपेबल ही नहीं है जियो स्टेशनरी ऑर्बिट जाने के लिए। इनफैक्ट एक फन फैक्ट है कि स्काईरूट ने और Bellatrix ने एक एमओयू साइन किया है जिसमें वो Skyroot इनका ओटीवी यूज़ कर सकता है या फ्लाई कर सकता है इसके ऊपर। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये। ये जो आप रेंडर देख रहे हो बाय द वे बहुत अर्ली रेंडर है, मैंने स्पेशली मांग के लिया, वो तो काफ़ी आगे है, पर ये उनका अर्ली रेंडर था just concept just brush up करने के लिए। तो यही है सब। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया। ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी, जय हिंद जय भारत। हो सके तो मेंबर बन जाओ। Special thanks to Kartika Deval, Butla Chaitanya, Jayam Sharma, Rohit Suvarna, Harman Sangha, Narayan Prasad, Sumit Randale, Himanshu Shankar, Gaurav Bajaj, Gagandeep Bhatia, Siddharth Krishnan, Sachin Yadav, Khushbi Mehta, Akash Patil, Tanmay Deshpande, Swadeshi quantum Sanganak, Vikram Verma, Abhishek Srivastava, Nishan Kumar, Prince Bansal, Geekamel, Vinay Agarwal, Aliaskar Bori, Pritam और एक एनोनिमस। सब मेंबर्स को बहुत शुक्रिया।